फ्रंटलाइन वर्कर्स को बड़ा तोहफा दिया है। उत्तर प्रदेश में लगातार कोरोना संक्रमण बढ़ रहा है, इसको देखते हुए फ्रंटलाइन वर्कर्स को स्वास्थ्य विभाग ने बड़ा तोहफा दिया है। सभी फ्रंटलाइन वर्कर्स के मानदेय में 25 प्रतिशत की अभूतपूर्व बढ़ोतरी कर ये साफ कर दिया कि सरकारी सरकार कर्मचारियों के साथ है, उनका मनोबल बढ़ाने के साथ प्रोत्साहन के अवसर प्रदान करने में कोई कमी नहीं रखी जा रही है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि सरकार की कोरोना के खिलाफ लड़ाई में प्रदेश के सभी लोग अपने अपने माध्यम से सेवा दे रहे हैं। प्रमुख रूप से स्वास्थ्य विभाग के फ्रंटलाइन वर्कर्स का इसलिए बड़ा योगदान है कि वे सीधे कोरोना से संक्रम कोरोना से संक्रमित मरीजों के इलाज में कोई कसर नहीं छोड़ रहे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बताया कि कोरोना के खिलाफ प्रदेश में शुरू हुई लड़ाई में फ्रंटलाइन वर्कर्स ने जो मोर्चा संभाला है, उसी का नतीजा है कि प्रदेश में कोरोना की जांच में रिकॉर्ड बढ़ोतरी होने के साथ ही अस्पताल और होम आइसोलेशन में बड़ी संख्या में रोगी ठीक होकर वापस लौटने लगे हैं। उन्होंने कहा कि कोरोना हारेगा, भारत जरूर जीतेगा, पूरी तरह से साकार करने में फ्रंटलाइन वर्कर्स जुटे हैं, उनके योगदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता। मुख्यमंत्री ने जनता से ये भी अपील की है कि कोरोना के विरुद्ध लड़ाई में आप सभी का दायित्वपूर्ण भागीदारी कोरोना मुक्त समाज की स्थापना के लिए अत्यंत आवश्यक है, इसलिए मिलकर मानवता की रक्षा के लिए अपना अपना प्रयास जारी रखिए। इसी क्रम में योगी सरकार की ओर से प्रदेश के समस्त जिलों में मैन पावर बढ़ाने के लिए युद्ध स्तर पर कार्रवाई की जा रही है।